तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आखिर क्यों titanic जहाज को आज तक हम पानी में से नहीं निकाल पाए हैं। 1912 में titanic जहाज का हादसा हुआ था, हम सब जानते हैं, मतलब 100 साल से भी ज्यादा टाइम बीत चुका है। साइंस में इतना तरक्की कर चुके हैं हम, तो आखिर क्यों titanic जहाज को आज तक हम समुद्र में से नहीं निकाल पाए हैं? देखिए, titanic जहाज कैसे डूबा था, इसके पीछे किसकी गलती थी, इन सारे चीजों के ऊपर आज मैं बात नहीं करूंगा। इन सारे टॉपिक के ऊपर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा आगे। आप जानते होंगे कि मेरा भी सब फेवरेट सब्जेक्ट है titanic, इसलिए इसके ऊपर काफी वीडियोस मैं पहले भी बना चुका हूं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और दूसरी बात है कि titanic के ऊपर मेरे व्यूज ज्यादा आते हैं, वो दूसरी बात है। फिर ठीक है, आज के टॉपिक पे आते हैं। 1912 में titanic जहाज डूबने के 73 साल बाद, मतलब 1985 में सबसे पहली बार रॉबर्ट विलार्ड नामक एक नेवी ऑफिसर titanic जहाज को ढूंढ निकाला था। जैसे आप शायद जानते होंगे कि titanic जहाज के दो टुकड़े हो गए थे और पानी के नीचे आज भी एक टुकड़ा दूसरे टुकड़े से 600 मीटर दूर मौजूद है। देखिए, 1985 से लेकर आज 2020, मतलब 35 साल गुजर चुके हैं, फिर भी हम उसे आज तक नहीं निकाल पाए हैं। ऐसा नहीं है कि कोशिश नहीं किया गया, कई बार कोशिश किया गया है, लेकिन फिर भी हम उसे नहीं निकाल पाए हैं कई प्रॉब्लम्स के चलते। आज हम उन्हीं प्रॉब्लम्स के बारे में जानेंगे। देखिए, सबसे पहला रीजन है titanic का वेट। करीब 1.43 लाख टन है titanic का वेट, और वो मौजूद है 12,500 फीट पानी के नीचे, मतलब करीब करीब 4 किलोमीटर नीचे, जिससे कि उसका वजन और कई गुना बढ़ जाता है। मतलब आप पानी के जितने नीचे जाएंगे आपके ऊपर पानी का दबाव और बढ़ता जाएगा। ये तो गया मेन रीजन। अब दूसरा कारण है titanic का आज का हालत। 100 साल से भी ऊपर से वो पानी के नीचे मौजूद है। बैक्टीरिया, समुद्री मछलियां, समुद्री पेड़ पौधे उसके बॉडी को कमजोर बना दिया है। आप अगर अभी किसी हुक से उसे खींचने की कोशिश करेंगे तो वो वहीं पर बिखर जाएगा। तो क्या साइंटिस्टों ने कोई प्लान नहीं सोचा? आखिर वो साइंटिस्ट है। जी हाँ, सोचा है, लेकिन मैं क्यों हंस रहा हूं वो सारा प्लान सुनने के बाद आपको पता चलेगा। तो प्लान ए ऐसा है कि कुछ साइंटिस्टों ने सोचा कि पिंग पोंग बॉल जो होते हैं वो तो पानी में तैरता है, तो हम ऐसा करते हैं कि लाखों पिंग पोंग बॉल ले जाकर titanic के अंदर भर देते हैं, तो शायद वो लाखों पिंग पोंग बॉल titanic को ऊपर उठाने में मदद करेगा। लेकिन ये प्लान फेल हो गया। किसी ने ये नहीं सोचा कि लाखों पिंग पोंग बॉल पानी के अंदर ले कैसे जाएंगे और वहां पर पानी का जो दबाव है, उतने दबाव में वो पिंग पोंग बॉल सिकुड़ के फट जाएंगे। ये किसी के आइडिया में नहीं आया।
अब आते हैं प्लान बी पे। कुछ साइंटिस्टों ने कहा, हम एक काम करते हैं, titanic में गुब्बारे बांध देते हैं। गुब्बारे तो ऊपर उठता है तो शायद titanic को ऊपर उठाने में गुब्बारे मदद करेगा। लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि पानी के उतने नीचे गुब्बारे में हीलियम गैस भरेंगे कैसे, तो ये प्लान भी फेल हो गया। फिर साइंटिस्टों ने एक और प्लान बनाया। आप देखे होंगे कि बर्फ पानी के ऊपर तैरता है, क्योंकि बर्फ की डेंसिटी पानी की डेंसिटी से कम होता है। इस थ्योरी को लेकर आर्थर हाइकी नामक एक शख्स ने कहा, क्यों ना हम titanic को पूरा बर्फ से जमा देते हैं, इससे titanic का वजन थोड़ा कम हो जाएगा, फिर उसे हम चेन से बांध के खींच लेंगे। लेकिन titanic को पूरा बर्फ से जमाएंगे कैसे? तब जॉन पियर्स नामक एक साइंटिस्ट ने कहा कि हम लिक्विड नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं, उससे पानी में बर्फ जम जाएगा। फिर ब्रिटेन की गैस कंपनी बीओसी ग्रुप ने कहा कि titanic को पूरा बर्फ से जमाने के लिए हमको आधा मिलियन टन नाइट्रोजन का इस्तेमाल करना होगा। तब लोगों ने सोचा कि इतनी सारी नाइट्रोजन को हम आखिर समुंदर के उतने नीचे ले कैसे जाएंगे। तब ये प्लान भी फेल हो गया। फिर मिकाइल ड्रिडनिस्की नामक एक फेमस सबमरीन डिजाइनर ने एक प्लान बनाया जो काफी ज्यादा प्रैक्टिकल था। उनके हिसाब से सबसे पहले तो titanic जहाज में जो भी गंदगी जमा हुआ है उसे अंडर वाटर ही साफ करना पड़ेगा, जिससे कि titanic जहाज थोड़ा हल्का हो जाएगा। फिर खाली पोंटून बोर्ड ले जाकर titanic से हम बांध देंगे और एक सबमरीन का भी जरूरत पड़ेगा जो पहले से ही गैस से भरा होगा, और फिर उस सबमरीन के साथ titanic बोर्ड को हेवी केबल के जरिए बांधकर हम उसे ऊपर खींच लेंगे। लेकिन इस पूरी प्रोग्राम को चलाने के लिए 20 मिलियन किलोवाट पावर की जरूरत पड़ेगा, यानी कि पानी के ऊपर एक पूरा पावर प्लांट बिठाना पड़ेगा। इसकी सॉल्यूशन भी मिखाइल के पास था। उनके हिसाब से पानी के ऊपर एक फ्लोटिंग पावर प्लांट बिठाया जा सकता है, लेकिन उस पूरे पावर प्लांट का इस प्रोजेक्ट के बाद कोई जरूरत नहीं बचेगा। यानी कि इस पूरे प्लान में, इस पूरे प्रोजेक्ट में इतना पैसा खर्चा होगा जिससे कि एक नई जहाज बन जाएगी। लेकिन कोई भी कंपनी इतना पैसा इस प्रोजेक्ट में लगाने से पहले उसका पैसा रिकवर कैसे होगा इसके बारे में जरूर सोचेगा, क्योंकि जिस titanic को आप पानी में से निकाल रहे हैं उसको तो आप किसी काम में लगा नहीं सकते। ज्यादा से ज्यादा उसके लिए एक म्यूजियम बना सकते हैं, लेकिन वहां से भी अपने पैसे को रिकवर करते करते 100 साल से भी ज्यादा टाइम बीत जाएगा। और दूसरी बात है कि titanic में जितने भी, अ, महंगी चीजें थी वो तो पहले ही निकाला जा चुका है।
एक और बात है कि यूनेस्को ने 2001 में titanic को एक अंडर वाटर कल्चरल हेरिटेज के हिसाब से एक प्रोटेक्टेड साइट घोषणा किया है। देखिए, 100 साल के भी ज़्यादा टाइम से titanic ना जाने कितनी समुद्री मछली और ना जाने कितनी समुद्री जीवों का घर बन चुका है। रॉबर्ट बिलार्ड, जिन्होंने 1985 में titanic को सबसे पहली बार ढूंढ निकाला था, उनके हिसाब से भी हमें titanic को पानी में से नहीं निकालना चाहिए और शायद कोई भी titanic को अब नहीं निकाल पाएगा, क्योंकि अनुमान किया जा रहा है कि 2030 तक बैक्टीरिया titanic को पूरा ही निगल जाएगा। लेकिन फिर भी titanic की इस कहानी को हम और हमारे आने वाली पीढ़ियां हमेशा याद रखेंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching, good bye.